अस्सलाम वालेकुम क्लास वन। आज हम अपना उर्दू का पेज नंबर फिफ्टी फाइव पढ़ेंगे। जैसा कि हमने हाथी की सूंड वन पढ़ा, उसके बाद हमने हाथी की सूंड टू स्टार्ट किया था। पेज फिफ्टी फोर हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पेज फिफ्टी फाइव। तो हमने देखा था कि फिर पेज फिफ्टी फोर पे जो है वो हाथी का बच्चा जो है उसको कोई नहीं बताता कि मगरमच्छ क्या है, तो वो जो है वो आ, निकल जाता है, दूर निकल जाता है और दूर जब जाता है तो दरिया के किनारे एक जानवर को देखता है। लंबा सा जानवर सो रहा होता है दरिया के किनारे, तो जाकर उससे पूछता है कि क्या आपने मगरमच्छ को देखा है? तो वो उसको कहता है कि आप मेरे पास अपना कान लाओ, मैं उसमें बताऊंगा। आगे आज पढ़ेंगे। जैसे ही हाथी के बच्चे ने बात सुनने के लिए अपना सर आगे किया, इस जानवर ने इसकी नाक पकड़ ली। हाथी के बच्चे ने अपनी नाक छुड़ानी चाही, मगर लंबा जानवर बहुत ताकतवर निकला। उसने मजबूती से हाथी के बच्चे की नाक पकड़ रखी थी और उसे अपनी तरफ खींच रहा था। हाथी के बच्चे ने अपना पूरा जोर लगा दिया लगा दिया और आखिरकार अपनी नाक छुड़ा ही ली, मगर नाक बेचारी खींचते खींचते बहुत लंबी हो चुकी थी। तब ही से हाथी की नाक इतनी लंबी है कि उसे नाक नहीं बल्कि सूंड कहते हैं। और हाँ, भला ये तो बताइए कि वो लंबा सा जानवर कौन था। मेंशन डेट here. आप देखें हमने क्या पढ़ा कि हाथी के वो जो लंबा सा जानवर दरिया के किनारे सो रहा था वो कौन था, जिसे हाथी के बच्चे ने कहा कि क्या आपको मगरमच्छ का पता है? तो उसने कहा कि आप अपना कान करीब लाओ तो मैं उसमें बताऊंगा। तो वो जानवर हकीकत में मगरमच्छ ही था। कौन था? मगरमच्छ ही था। तो जैसे ही हाथी के बच्चे ने अपना कान उसके पास लेके गया तो हाथी के उसने उस जानवर ने मगरमच्छ ने उसकी नाक पकड़ ली और हाथी के बच्चे ने अपनी नाक छुड़ानी चाही, लेकिन मगरमच्छ क्योंकि एक ताकतवर जानवर होता है तो उस वो ताकतवर था, इसलिए उसने उसकी नाक नहीं छोड़ी। तो हाथी के बच्चे ने अपना पूरा ज़ोर लगाया और अपनी नाक छुड़ा ली, मगर नाक बेचारी जो थी वो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई। इसीलिए हाथी की नाक को नाक नहीं बल्कि सूंड कहते हैं। ठीक है, तो ये इसमें वैसे हकीकत नहीं है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको ऐसा बनाया है, इसलिए उनकी नाक जो है वो उसको सूंड कहा जाता है और वो इतनी लंबी होती है। लेकिन ये एक फ़नी स्टोरी है बच्चों के इंटरेस्ट के लिए, इसलिए हम आपको बताएं क्योंकि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में सब जानवरों को बनाया है, तो ये कोई इंसिडेंस नहीं है जिसकी वजह से उसकी नाक लंबी हो गई। अल्लाह ताला ने उनको ऐसा ही बनाया है। ठीक है, तो ये बस आपके फ़न के लिए ये स्टोरी है। तो देखें, जैसे ही हाथी के बच्चे ने बात सुनने के लिए अपना सर आगे किया, उस जानवर ने उसकी नाक पकड़ ली। हाथी के बच्चे ने अपनी नाक छुड़ानी चाही, मगर लंबा जानवर बहुत ताकतवर निकला।
उसने मजबूती से हाथी के बच्चे की नाक पकड़ रखी थी और उसे अपनी तरफ खींच रहा था। हाथी के बच्चे ने अपना पूरा जोर लगा दिया और आखिरकार अपनी नाक छुड़ा ही ली, मगर नाक बेचारी खींचते खींचते बहुत लंबी हो चुकी थी। तब ही से हाथी की नाक इतनी लंबी है कि इसे नाक नहीं बल्कि सूंड कहते हैं। और हाँ भला ये तो बताइए वो कौन सा, वो लंबा सा जानवर कौन था? तो ज़ाहिर है वो कौन था? मगरमच्छ था, ठीक है। इसीलिए उसको उसके बड़े जो थे वो नाम नहीं बता रहे थे, मगरमच्छ के बारे में नहीं बता रहे थे, क्योंकि हाथी का बच्चा डर जाएगा और खौफजदा हो जाएगा, इसलिए उन्होंने नहीं बताया था, ठीक है। तो मेंशन डेट है, इसको आपने अच्छे से याद करना है।